हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel study for GK में। और आज के इस लेक्चर में जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, Samanya Prabandhan अर्थात General Management के संदर्भ में बात करने जा रहे हैं। Practice set, practice set number third की बात करने जा रहे हैं। सेकंड तक हम ऑलरेडी लगा चुके हैं साथियों, यहाँ पर थर्ड कर लीजिएगा, प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड की बात करने जा रहे हैं साथियों। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, जो एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाने वाले क्वेश्चन है साथियों। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को और पॉइंट टू पॉइंट समझते हैं साथियों। देखिएगा, ये चुनिंदा क्वेश्चन लिया है साथियों, बिल्कुल चुनिंदा क्वेश्चन है जो एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे साथियों। देखिएगा यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन जो आपके सामने निकल कर आ रहा है साथियों, देखिएगा यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, प्रथम बार विमुद्रीकरण कब किया गया था साथियों। देखिएगा प्रथम बार विमुद्रीकरण कब किया गया था, तो देखिएगा ये ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। ये पहला ऑप्शन है आपका 1940, दूसरा ऑप्शन दिया गया है आपका 1946 और थर्ड ऑप्शन दिया गया है आपका सी नंबर 1947 और डी दिया गया है आपका 1972 साथियों। देखिएगा इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें साथियों, तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1946। याद रखिएगा साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा आपका 1946, आपको राइट आंसर याद रखना है साथियों। क्लियर है, option number B is the right answer हो जाएगा साथियों। क्लियर है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों और पॉपुलर क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है साथियों। देखिएगा यहाँ पर जो बात की जा रही है केंद्र सरकार, जी हाँ, केंद्र सरकार ने तीसरी बार मुद्रीकरण कब किया था साथियों। देखिएगा तीसरी बार जो मुद्रीकरण किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, वो किया गया था। देखिएगा इसके जो ऑप्शन दिए गए हैं, ये ऑप्शन के रिगार्डिंग अगर हम राइट आंसर की बात करें साथियों, तो प्यारे साथियों ध्यान रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the right रहेगा साथियों। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, 15 अगस्त 2017 को भारत सरकार द्वारा तीसरी बार विमुद्रीकरण किया गया था साथियों। क्लियर है, और पहली बार आपने कब याद कर लिया, 1946 आपको। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। देखिएगा यहाँ पर देखिएगा तीसरा क्वेश्चन जो है साथियों, देखिएगा पर्यावरण निदान के आकलन का प्रभाव हो सकता है। जी हाँ, पर्यावरण के निदान के आकलन का प्रभाव क्या हो सकता है, धनात्मक, ऋणात्मक या फिर देखिएगा ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। साथियों अगर इसके राइट आंसर की अगर हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, देखिएगा इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा इसमें धनात्मक ऋणात्मक नहीं होगा, याद रखिएगा साथियों। थर्ड नंबर की बात कर रहे हैं, सॉरी देखिएगा यहाँ पर, अच्छा यहाँ पर पर्यावरण निदान की बात कर रहे हैं साथियों, याद रखिएगा पर्यावरण निदान के लिए आकलन की बात कर रहे हैं, तो याद रखिएगा डी नहीं होगा इसका right answer, option number C हो जाएगा साथियों। क्या हो जाएगा, सॉरी याद रखिएगा option number C is the right answer रहेगा साथियों। धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है साथियों। पर्यावरण निदान के आकलन का जो आपका प्रभाव हो सकता है वो ऋणात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी हो सकता है, इसलिए इस क्वेश्चन का right answer option number C आपको लगाना रहेगा साथियों। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिएगा साथियों। यहाँ पर जो बात की जा रही है साथियों कि इस क्वेश्चन में बात ये की जा रही है कि वातावरण विश्लेषण को प्रभावित नहीं करने वाला घटक है। जी हाँ, वातावरण विश्लेषण को प्रभावित करने वाला नहीं घटक है, ऐसा कौन सा घटक है जो प्रभावित नहीं करता है साथियों। तो देखिएगा ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की अगर राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला जो ऑप्शन है संस्था की आयु, प्रबंधकों की क्षमता या फिर आपका आ, संस्था का प्रभाव। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer है साथियों। क्या हो जाएगा साथियों? Option number D is the correct answer हो जाएगा साथियों। अगर अभी तक आप चैनल में नए हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए सबसे पहले सफलता के लिए, और साथ में बेल आइकन को ऑन कीजिएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलिएगा नेक्स्ट नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि वातावरण विश्लेषण के मूल्यांकन की विधि है। जी, वातावरण विश्लेषण के मूल्यांकन की कौन सी विधि है? क्या खोज विधि है, लाभ में वृद्धि करना या प्रबंधकों की क्षमता या नीति बनाना? साथियों इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए लगाइएगा, खोज विधि। जी हाँ, खोज जो करना है ये क्या कहलाता है? वातावरण विश्लेषण के मूल्यांकन की विधि है साथियों, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A is the right answer रहेगा साथियों। क्लियर है? ऑप्शन नंबर ए लगाइए राइट आंसर आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर रहे हैं साथियों। देखिएगा यहाँ पर जो बात की जा रही है कि मौखिक सूचना एकत्रित की जाती है। जो मौखिक सूचना है वो किसके द्वारा एकत्रित की जाती है? रेडियो, आकाशवाणी, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं साथियों। देखिएगा इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो मौखिक जो सूचनाएं होती हैं, जो ओरल सूचनाएं होती हैं, वर्बली जो होती हैं, इसमें अगर बात करें तो ए और बी दोनों हो जाएगा साथियों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेडियो और आकाशवाणी दोनों हो जाएगा साथियों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ए इस ए और बी दोनों, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, option number C is the right answer रहेगा साथियों। क्लियर है? ए और बी दोनों, रेडियो और आकाशवाणी दोनों रहेगा साथियों। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा साथियों क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर रहे हैं यहाँ पर। देखिएगा ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि लिखित सूचना एकत्रित की जाती है, यहाँ पर लिखित सूचना की बात कर रहा है देखिएगा, और लिखित सूचना कैसे एकत्रित की जाती हैं ये देखिएगा। इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर बात करें तो समाचार जो पत्र है साथियों, देखिए जो रेडियो होता है उसमें आप ओरली आपको वर्बली सुनाई दिया जाता है, इसके अलावा आकाशवाणी भी यही होता है, है ना। इसके अलावा अगर हम लिखित सूचना की अगर हम बात करें तो option number C is the right answer रहेगा। जी हाँ, sorry, option number B is the right answer रहेगा। समाचार पत्र, समाचार पत्र जो रहते हैं आपके, उसमें लिखित सूचनाएं आपको संप्रेषित की जाती हैं या भेजी जाती हैं जो आप पढ़ते हैं डेली बेसिस पे। क्लियर है? इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा साथियों। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट की जो बात कर रहे हैं, वातावरण विश्लेषण की तकनीक है। जी हाँ, वातावरण विश्लेषण की क्या तकनीक, क्या स्वे स्वेड स्वाट विश्लेषण तकनीक या अवसर परिदृश्य या तकनीक, या फिर देखिएगा ऑप्शन ए और बी दोनों। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो option number C is the right answer रहेगा साथियों, है ना। तो सीड विश्लेषण तकनीक रहेगा और अवसर परिदृश्य तकनीक रहेगा साथियों, ए और बी दोनों लगाइएगा राइट आंसर साथियों।
चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा। जी हाँ, स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं यहाँ पर। देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो एट है ये आपसे ये पूछा जा रहा है कि स्ट्रेंथ का क्या अर्थ है। जी हाँ, स्ट्रेंथ का क्या अर्थ है। देखिए स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा साथियों ए और बी दोनों रहेगा, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा साथियों। स्ट्रेंथ का मतलब होता है क्षमता। जी हाँ, क्या होता है? क्षमता और शक्ति दोनों होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों, ए और बी दोनों हो जाएगा साथियों। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, अपॉर्चुनिटीज़। जी हाँ, बिल्कुल आसान शब्द है, बिल्कुल बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है साथियों, आप लोग बिल्कुल आसानी से दे पाएंगे आंसर अगर एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा तो। क्लियर है। देखिएगा यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ क्या आशा है। देखिए ये वो क्वेश्चन है साथियों, संभावित क्वेश्चन है बिल्कुल, है ना, बिल्कुल एग्जाम में देखने को आपको मिल सकते हैं। अगर आएंगे तो बिल्कुल जनरली है, आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत है नहीं है, आपको यहाँ करेक्ट कर लेंगे तो आप वहाँ भी आसानी से लगा पाएंगे साथियों। देखिएगा अपॉर्चुनिटीज़ का क्या आशा है। देखिए हमने कैपेसिटी हमने देखा, अभी क्षमता के बारे में देखा ना, स्ट्रेंथ के बारे में देख लिया है, है ना, स्ट्रेंथ और ये आपका जो ये जो आपका दिया गया है, देखिएगा साथियों यहाँ पर जो दिया गया है क्षमता, क्षमता और ये दिया गया है शक्ति, ये क्या है आपकी स्ट्रेंथ है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्यूशन। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, क्वेश्चन नंबर टेन के, तो याद रखिएगा अपॉर्चुनिटीज मीन्स होता है अवसर साथियों। क्या होता है? अवसर होता है साथियों, अवसर, है ना। तो याद रखिएगा अपॉर्चुनिटीज़ का क्या आशा है यहाँ पर, अवसर से है साथियों। इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा साथियों। क्लियर है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। देखिएगा ये क्वेश्चन है आपका स्वीट, यहाँ पर एस डब्ल्यू ओ टी में टी शब्द का क्या अर्थ है। तो देखिएगा यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं ये कमजोरी, कमी भी दिया है और इसके अलावा आपका ऑप्शन दिया है आपके यहाँ पर समस्याएं या अवसर। तो देखिएगा अवसर तो हमने निकाल लिया, इसके पहले समझ लिया है, है ना। इसमें अगर राइट आंसर की हम बात करें इलेवन नंबर की, तो इसका राइट आंसर रहेगा साथियों समस्या। यहाँ पर टी फॉर समस्याओं से आपको याद रखना है, option number C is the right answer रहेगा साथियों। क्या हो जाएगा? C is the right answer रहेगा साथियों, समस्याएं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट आई हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। देखिएगा साथियों, जी हाँ देख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है साथियों, और डबल स्टार दीजिएगा इसको। प्रबंध का मुख्य सर्वोपरि अर्थ है। जी हाँ, प्रबंध जिसे आप क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट बोलते हैं साथियों। क्या बोलते हैं? मैनेजमेंट बोलते हैं प्रबंध को। तो प्रबंध का जो मुख्य सर्वोपरि अर्थ है वो क्या है? क्या संगठन है, क्या नियंत्रण है, या फिर आपका निर्णय है। और चौथा ऑप्शन आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, या नियोजन है साथियों। तो देखिएगा इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, नियोजन। प्रबंध का मतलब क्या होता है? प्रबंध का मतलब होता है व्यवस्था करना, मैनेजमेंट करना किसी चीज़ का। और किस चीज़ का? अब मैनेजमेंट तो प्लानिंग करना पड़ेगा ना सबसे पहले, तो क्या आएगा? नियोजन मीन्स होता है प्लानिंग, अर्थात क्या होता है, योजना बनाना साथियों। क्लियर है? तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी साथियों।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है साथियों कि नियोजन प्रक्रिया है, जी हाँ नियोजन प्रक्रिया है कैसी है, एक बौद्धिक प्रक्रिया है या शारीरिक है या मानसिक है साथियों। तो देखिएगा इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें साथियों तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका मानसिक। जी हाँ मानसिक, इसलिए option number C is the right रहेगा साथियों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी लगाइएगा। जी हाँ ऑप्शन नंबर सी मानसिक। नियोजन अर्थात क्या होता है, प्लानिंग। प्लानिंग अर्थात योजना तैयार करना है। और प्लानिंग कैसे तैयार करते हैं आप, चिंतन या मनन करना ही क्या कहलाता है, नियोजन कहलाता है। पहले नंबर आप प्लान तैयार करते हैं, मन में प्लान बनाते हैं, चिंतन करते हैं, मंथन करते हैं, इसके बाद आपका प्लान तैयार होता है। क्लियर है? तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों, option number C is the right answer रहेगा इस क्वेश्चन का साथियों। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। देखिएगा यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपसे ये पूछा जा रहा है कि नियोजन एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है। जी हाँ, नियोजन अर्थात बात कर रहे हैं प्लानिंग की, अर्थात बात कर रहे हैं योजना की, ठीक है ना। तो देखिएगा साथियों यहाँ पर इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो इसका आंसर देखिएगा, इसका मा, देखिएगा मानसिक अध्ययन। देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका मानसिक अध्ययन। जी हाँ, option number A is the right answer लगाइएगा साथियों, ऑप्शन नंबर ए लगाइएगा साथियों। प्यारे साथियों ध्यान दीजिएगा, option number A is the right answer रहेगा साथियों। और जी हाँ, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा साथ में। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिएगा जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नियोजन प्रबंध का कैसा कार्य है। जी हाँ, नियोजन जो है प्रबंध का कैसा कार्य है। नियोजन है एक प्रकार का प्रबंध का ही कार्य है, लेकिन किस प्रकार का कार्य है, क्या ऐच्छिक है, महत्वपूर्ण है, अपव्ययी है या फिर अनावश्यक है। प्यारे साथियों ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका फिफ्टीन का महत्वपूर्ण कार्य है। जी हाँ, प्रबंध जो है प्रबंध का एक महत्वपूर्ण कार्य है क्या आपका नियोजन। जी हाँ, बिना नियोजन के बिना प्लानिंग के कैसे आप किसी चीज़ का मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो याद रखिएगा एक महत्वपूर्ण कार्य है। क्या हो जाएगा, option number B is the right answer रहेगा साथियों, इंपॉर्टेंट कार्य है नियोजन। जी हाँ, क्लियर है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था साथियों, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो अगर पसंद आता तो दबा के लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। चलिएगा देखिएगा, देखिएगा यहाँ पर जो बात की जा रही है नियोजन प्रक्रिया का अंतिम चरण क्या है। इस क्वेश्चन की अगर हम राइट आंसर की बात करें प्यारे साथियों तो ध्यान दीजिएगा नियोजन प्रक्रिया का अंतिम चरण क्या है। तो देखिएगा अनुसरण, जी देखिएगा अनुसरण करना, जी हाँ अनुसरण करना क्या है, नियोजन प्रक्रिया का अंतिम आपका चरण रहेगा साथियों। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D लगाइएगा साथियों। तो वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।